Hi guys my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज की वीडियो में हम क्या करने वाले हैं? आज की वीडियो में हम करेंगे India over the ages. ये चैप्टर है क्लास 5 की SST की बुक का। तो चलो विदाउट डिले अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। The history of India is divided into three parts. अब जो इंडिया की हिस्ट्री है उसे तीन पार्टों में हम डिवाइड करेंगे। एक तो एंशिएंट पीरियड यानी कि जो सबसे प्राचीन समय था, सबसे पुराना टाइम था। देन मेडिवल पीरियड बीच वाला time, and the modern period, ठीक है, जो अंग्रेज़ों के आने वाने के बाद शुरू हुआ था। During each of these periods India जो था हैड डिफरेंट इनहेबिटेंट्स, हम डिफरेंट रूलर्स भी रहे, है ना, अलग अलग इनहेबिटेंट्स रहा और मतलब लोग अलग अलग रहे और डिफरेंट डिफरेंट रूलर्स भी रहे। Some of them cause sorry some of them came from different parts of the world और यहाँ आके क्या हुआ, सेटल इन इंडिया, वो लोग यहाँ आके सेटल हो गए। So let us study each period briefly. तो अच्छे से इसको हर पीरियड को हम समझते हैं। तो एंशिएंट पीरियड की अगर हम बात करें तो ancient period saw the rise of Indus valley civilization. जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी वो शुरू हुई थी हमारी एंशिएंट पीरियड में, सबसे प्राचीन समय में। The coming of the Indo Aryans and the rise of empire in India. और यहाँ पर बहुत ज़्यादा भारत में जो है वो आर्यंस का जो एम्पायर वो फैल गया था। This period was marked by the use of iron. और इस पीरियड में जो था आयरन का ज़्यादा, लोहे का जो है वो बहुत ज़्यादा प्रयोग हुआ था, ठीक है। तो अब आयरन एज ऑफ इंडिया, ठीक है, तो अब आयरन एज ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ेंगे। तो ancient period in India begin with the first great civilization जो थी, फर्स्ट ग्रेट सिविलाइजेशन कौन सी थी? The Indus valley civilization. Very important question. After the decline of the civilization, जब इंडस वैली सिविलाइजेशन का डिक्लाइन हुआ यानी कि जब वो खत्म हुई, बिगिन द वैदिक पीरियड, उसके बाद हमारा वैदिक पीरियड शुरू होता है। अब इस पीरियड में during this period a new group of people came to India, नए नए लोग इंडिया में आए, है ना। कहाँ से आए थे? फ्रॉम सेंट्रल एशिया से। अब इसमें क्या रहा फिर? During this period a new group of people came to India from Central Asia during seventeen hundred B C E. इस टाइम को अच्छे से याद करें ना। They were called the Indo Aryans, इनको हम इंडो आर्यंस कहते हैं। एंड दे स्पोक संस्कृत, वो संस्कृत भाषा बोलते थे। The Indo Aryans learn the use of iron, इन्होंने आयरन का यूज़ करना सीखा एंड बिगिन शुरू किया मेकिंग टूल्स और औजार बनाने शुरू किए। दे डोमेस्टिकेटेड द हॉर्स, इन्होंने घोड़े पालना शुरू किया। वी कैन लर्न, हम जो है लर्न कर सकते हैं अबाउट किसके बारे में, द इंडो आर्यंस के बारे में, फ्रॉम द फोर वेदास, हमारे जो चार वेद हैं उनसे, एंड एपिक्स जो हमारे हैं रामायण और महाभारत, ठीक है। एपिक्स कौन से हमारे? रामायण और महाभारत। वेद जो है हमारे आ, उनसे सीख सकते हैं और अपने एपिक्स से सीख सकते हैं। The Bhagavad Gita which is a sacred text, मतलब बहुत ज़्यादा पवित्र जो है वो टेक्स्ट माना जाता है हिंदुओं का is the part of the Mahabharata. ये महाभारत का ही एक पार्ट है। Who wrote Ramayana, ये आंसर आपको देना है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट आ जाइए rise of the empires. Empires का जो है वो राइज कैसे हुआ। During the Vedic period sixteen kingdoms जो थे एग्जिस्टेड इन इंडिया, सोलह किंगडम भारत में रहते थे, ठीक है, वैदिक पीरियड के टाइम पर। These were small tribes, बहुत छोटे छोटे ट्राइब्स होते थे और महाजनपदास होते थे विद अ लीडर। इनका एक लीडर होता था जिसको हम क्या बोलते थे, राजन। The names of some Mahajanapadas were, कुछ जनपदास के नाम क्या क्या हैं, Gandhara, Kosala, Anga, Avanti, Vajji, Kashi and Magadha. The rulers of these small kingdoms were constantly, यहाँ वार हो रही थी, एक दूसरे से लड़ते थे, and they would seize land, वो लैंड्स पे कब्जे कर लेते थे and try to expand their kingdom. और राजा लोग क्या करते थे कि भाई दूसरे की लैंड पे कब्जा किया और उसे अपने पावर में ले लिया एक तरीके से, है ना, अपने अंडर ले लिया। Then Magadh की बात करते हैं, the Magadha emerge the most powerful Mahajanapada, है ना। तो द मौर्यन एम्पायर, जो मौर्य एम्पायर था, साम्राज्य था, was one of the most powerful empire था टू रूल ओवर मगध, जिसने मगध पे शासन किया था। It was founded by Chandragupta Maurya. इसको किसने इसकी नींव डाली थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने इसको शुरू किया था and regarded as the first empire of India. तो कौन सा फर्स्ट एम्पायर है? मौर्यन एम्पायर इंडिया का पहले नंबर पे आता है। The Mauryan king Ashoka, Ashok जो थे वो मौर्य किंग थे, बहुत ग्रेट थे, was one of the greatest. और मतलब सारे ग्रेट राजाओं में अगर बात की जाए तो अशोक जो थे सबसे ज़्यादा ग्रेटेस्ट राजा माने जाते हैं। और वो किस किंगडम के थे? मौर्यन एम्पायर के थे। अब आगे की बात है, Indian kings and the empire reach its zenith under his rule, बिल्कुल ऊंचाइयों पर पहुँच गया था इनके अंडर में, है ना, uh, जो शासन था। He adopted a policy of non violence. इन्होंने अशोक ने नॉन वायलेंस मतलब हिंसा ना करने की पॉलिसी जो है अडॉप्ट कर ली थी। The Ashokan rocks जो होती हैं एंड पिलर्स एरेडिक्ट्स मतलब शिलालेख जो शिलाओं पे लिखा जाता था, ये इस तरीके से शिलालेख जो होते थे are the main sources of information है मौर्यन पीरियड के, है ना। तो दो दो चीज़ें हैं, हम माने कि भैया हम उस मौर्यन पीरियड के बारे में हमें कहाँ से पता चला, देखते हो स्कल्पचर्स वगैरह, देखो ये तुमको दिखाई दे रहा है। पिलर्स पे एरेडिक्ट्स मतलब हो गया एक तरीके से पिलर्स पे ना ऐसे गोद गोद के लिखा जाता था, ऐसे पत्थरों पे लिखा जाता था, ठीक है। और उनकी जो टाइम की रॉक्स वगैरह थी उन सबसे हम उनके पीरियड के बारे में जान सकते हैं। Then ये the Gupta empire was another great empire था ऑफ एंशिएंट इंडिया का। The Guptan rule is known as the golden age of India कहा जाता है इसको। गोल्डन एज ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? गुप्ता एम्पायर वाले टाइम को। याद रखना है, ये सारी क्वेश्चंस यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं, ठीक है। सम स्कॉलर्स जो कुछ विद्वान हैं because of the immense development हुए थे made during this period in the field of science में, मेडिसिन में, लिटरेचर में, लैंग्वेज में, एस्ट्रोनॉमी में, क्योंकि इन सब में ही बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुए।
है ना। इसी वजह से तो इसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है, गोल्डन एज ऑफ इंडिया, क्योंकि इस समय सारी फील्ड्स में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुए थे। तो नेक्स्ट बात पे आते हैं, some of the some of the historical monuments built during ancient period are Khajuraho temples बने, अजंता एंड एलोरा की केव्स बनी, रॉक पे मतलब गुदवा के लिखा गया था, रॉक शिलालेख जिसे हम कहते हैं ना, रॉक इरेडिक्ट्स ऑफ अशोका वो थे, सांची स्तूपा था एंड महाबोधि टेम्पल, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट है, बड़े याद करके रखना इनको। अब आ जाओ भाई, एंशिएंट तो हमने पढ़ लिया, अब आ जाओ मेडिवल, मध्यकाल। Medieval period of Indian history begin with the arrival of Turki. जब हमारे देश में आए इन्होंने इन्वेडेड, इन्वेडेड मतलब क्या होता है, जैसे हमला करके हमारे देश में अचानक से घुस आए थे इंडिया में, and establish some of the longest kingdom India का इन्होंने नींव डाली थी, द दिल्ली सल्तनत and then Mughal empire. पहले तो दिल्ली सल्तनत हुआ, फिर उसके बाद मुगल एम्पायर शुरू होता है। दो मेजर किंगडम्स थे इस पीरियड के। फाइव पावरफुल डायनेस्टीज जो थी वो इस समय इन्होंने शासन किया था, रूल किया था दिल्ली पर, are together referred as the Delhi Sultanate, जिसको हम दिल्ली सल्तनत बोलते हैं। दीज जो डायनेस्टीज़ हैं उसमें आ जाते हैं मामलुक डायनेस्टी, ठीक है, Khilji dynasty, Tughlaq dynasty, Sayyid dynasty and Lodi dynasty. The Mughal empire जो था वॉज एस्टेब्लिश, ये एस्टेब्लिश हुआ था बाय दी बाबर, बाबर के द्वारा, क्योंकि बाबर ने सबसे पहले आक्रमण करके हमारे देश में आया था। वो came to India from Central Asia. Babur कहाँ से आया था? सेंट्रल एशिया से, याद रखिएगा। Some of the notable rulers जो थे मुगल पीरियड के वो कौन थे? Akbar, Shahjahan, Aurangzeb. The Mughals were known for their love and art of agriculture, मतलब उनका जो प्यार था ना आर्ट और कल्चर के लिए, आर्किटेक्चर के लिए, आर्किटेक्चर के लिए और आर्ट के लिए, उसके लिए ये लोग काफ़ी जाने जाते हैं, है ना। मुगलों के टाइम पे तो बनाए थे ताजमहल और रेड फोर्ट हमारा हो गया, कुतुब मीनार, ये सब। Some of the famous monuments built बाहर ड्यूरिंग दिस पीरियड कौन कौन सी हैं? मुगल पीरियड में बना ताजमहल, रेड फोर्ट है ना, शालीमार गार्डन्स, जामा मस्जिद, फतेहपुर सीकरी एंड बुलंद दरवाज़ा, ये सब इनके टाइम पे है। In the south, in the south the Vijay Vijay Nagar empire was the most powerful, ठीक है। Krishna Deva Raya was the most remarkable ruler रहे उस एम्पायर के। Several monuments near Hampi Karnataka were built during the Vijayanagar में बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स बनाए गए थे यहाँ पर, ठीक है, मॉन्यूमेंट्स बनाए गए थे। Empire serve as an important source of information about the empire, और ये सब हम देख के उस समय के बारे में काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं जब हमारे देश में ब्रिटिश आए थे तो वो आए थे मॉडर्न पीरियड में। The modern period was marked by the coming of British to India, ठीक है। The British begin the journey in India as a small trading company known as East Indian Company. एक कंपनी ईस्ट इंडियन कंपनी के नाम से हमारे देश में आती है और आके बस फिर नहीं जाती, ठीक है। तो यही कंपनी आई थी ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है, बस ऐसे ही व्यापार करने आए थे, लेकिन इन्हें हमारा देश बहुत ज़्यादा भाग गया था। When eventually took control of India, धीरे धीरे इंडियंस पर इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंडिया पर एक तरीके से पूरी तरह से अपना कंट्रोल स्थापित करा।
The British rule India for two hundred years लगभग 200 साल तक ब्रिटिश ने इंडिया पर जो था अपना शासन किया। Admirable leaders like Mahatma Gandhi जो थे मतलब एडमिरेबल जिनको हम एडमायर करें, जिनको हम जिनकी हम तारीफ़ करें, देखें, सीखें उनसे कुछ, ठीक है? जैसे महात्मा गांधी हो गए, जवाहरलाल नेहरू हो गए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हो गए, बाल गंगाधर तिलक हो गए and many other fought hard to get India independence from the British. हम बहुत परेशान हो चुके थे हम इन लोगों से और हम लोगों ने बहुत लड़ाइयाँ लड़ी हैं जिसमें हमारा साथ किसने ज़्यादा दिया? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, बाल गंगाधर तिलक, इन लोगों ने बहुत ज़्यादा इंडियन इंडिपेंडेंस के लिए लड़ाइयाँ लड़ी। We shall study, हमको पढ़ना चाहिए, we will study, हम पढ़ेंगे इनके बारे में मॉडर्न पीरियड में in detail in subsequent chapters, आगे के चैप्टर्स में। The British build many historical monuments in India. अब इन्होंने भी बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स बनाए थे। Some of them are Victoria Memorial, the Gateway of India, Fort Saint George, the Chhatrapati Shivaji Terminus and the monuments that surrounded Lutyens Delhi like India Gate हो गया एंड राष्ट्रपति भवन हो गया। तो ये सब ब्रिटिश काल में बने थे। तो कौन कौन से मॉन्यूमेंट कब बने थे, मुगल काल में कौन से बने थे, ब्रिटिश काल में कौन से बने थे, सब याद करने की चीज़ें हैं ये, ठीक है। बस तो यहाँ फिनिश होता है हमारा ये चैप्टर, मतलब दस बी दस बारह मिनट में आपका चैप्टर फिनिश हो गया है। अगर चैप्टर अच्छा लगे, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं, बाय बाय।